जय श्री कृष्णा। आज हम बात कर रहे हैं लोबान के प्रयोग की। लोबान एक प्रकार का पेड़ से निकलने वाला पदार्थ होता है, जिसे गोंद भी कहते हैं, जो सफ़ेद और पीलेपन, हल्का सा पीलापन लिए हुए पदार्थ होता है, जो कि सूखने पर नमक की डिल्लियों जैसा, जैसे पहले देसी नमक आता था वैसे डिल्लियों जैसा बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाता है। इसका उपयोग नॉर्मली जो पहले किया जाता था, अभी भी किया जाता है, इसे जलाकर धुनी दी जाती है, या तो आप भगवान के सामने भी इसे जलाया जाता है या फिर पूरे घर में इसकी धूप दी जाती है। और लोबान का जो धुआं होता है उसे बहुत ही मनमोहक खुशबू आती है, जो पवित्रता का भी सूचक होता है, इसलिए hawan सामग्री में भी इसे मिलाया जाता है। अब सोचने वाली बात यह है कि इसके इसके अलावा क्या फ़ायदे हैं। ठीक है, खुशबू के लिए है, ठीक है, पूजा में भी इस सामग्री में इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ और फ़ायदे मैं बता रहा हूँ। जिनके घर में हमेशा कोई ना कोई समस्या बनी रहती हो छोटी मोटी, हमेशा बच्चों को या बड़ों को नज़र लगती हो, बहुत लोगों को क्या को ये लगता है कि सिर्फ बच्चों को नज़र लगती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बड़ों पर भी नज़र लगती है, बड़े लोगों को भी नज़र लग जाती है। बार बार ऐसा हो रहा हो या फिर कोई नकारात्मक नकारात्मक शक्ति घर में हो जिस वजह से आपको हमेशा सर भारी भारी सा लगता हो, चिड़ चिड़ा चिड़ा सपन लगता हो, घर से बाहर निकलते हो तो आपको अच्छा फील होता हो, तो समझ जाइए कि घर में कोई ना कोई नकारात्मक शक्ति का प्रभाव होता है। क्योंकि जो हम जिस समाज में रह रहे हैं वहाँ पे उसी समाज में न जाने कितने सालों से अच्छी और बुरी प्रेत आत्माएं, शक्तियाँ मौजूद हैं जो अपने अपना प्रभाव मनुष्य जीवन पर डालती है। हर व्यक्ति के चारों तरफ न जाने कितने असंख्य ऐसी आत्माएं हैं जो अपना कार्य करती हैं, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो। अगर बुरी आत्मा है तो वो अब प्रभाव भी बुरा ही डालेगी आपके ऊपर, और अगर अच्छी आत्माएं हैं तो वो आपको सही रास्ता दिखाने का काम करती हैं। तो लोबान जब आप घर में जलाते हैं तो इसका ये भी एक फ़ायदा है कि जितने भी पॉजिटिव एनर्जीज होती हैं, देवी होती हैं, देवता होते हैं, इनको लोबान बहुत ही प्रबल आकर्षण करता है, उन्हें अपनी ओर आकर्षित करता है, जिससे ये शक्तियाँ जो भी आपके इष्ट देव हैं या देवी देवता जिनको भी आप पूजते हैं वो आपके घर में आकर्षित होते हैं आने के लिए और वो आते हैं, जिससे नकारात्मक शक्तियाँ सारी घर से बाहर चली जाती हैं, घर में नहीं रुकती हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि लोबान की जो खुशबू है उससे पॉजिटिव एनर्जी घर में बढ़ जाती है। और जितने भी भूत प्रेत या काली शक्तियाँ होती हैं ये लोबान की खुशबू को सहन नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकते। यदि आपके ऊपर भी किसी ने ब्लैक मैजिक किया, काला जादू किया और अगर आपने लोबान जलाया तो आपको सांस लेने में दिक्कत होगी उसके धुएं से, आप सहन ही नहीं कर पाएंगे उसे, क्योंकि आपके उस ऊपर ऐसा गलत शक्ति का आवास है। लेकिन अगर आप लोबान जलाने के थोड़ी देर बाद आप देखेंगे अगर आपके ऊपर से उस शक्ति का प्रभाव हटता है तो अपने आप ही जो आप सहन नहीं कर पा रहे थे वो अचानक आपको मनमोहक लगने लगेगी, खुशबूदार लगने लगेगी। समझ जाइए कि आपके ऊपर भी कुछ ऐसा किया था जो लोबान जलाने की वजह से दूर हो गया होगा। ये स्थायी इलाज नहीं है, पर हाँ घर में जो भी बुरी शक्तियाँ हैं उन्हें बाहर करने के लिए ये एक बहुत ही अच्छा इलाज है कि आप लोबान के का जो धूप है, धुनी है, वो रोज़ अपने घर में जलाएं, कंडे के ऊपर जला के। इसके अलावा एक राज की बात यह भी है कि लोबान देवी देवता जो भी शक्तियाँ होती हैं इन सबको आकर्षित करता है। तो जो व्यक्ति साधना कर रहे हैं, साधना करने वाले लोग भी लोबान को पूजन सामग्री में रखें, जिससे कि ये शक्तियों को आकर्षित करे और जल्द से जल्द आपको परिणाम मिले। और साथ ही में जो लोबान है उसका एक प्रयोग मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप लोबान की शक्ति को चेक करना चाहते हैं तो आप लोबान की छोटे से टुकड़े को अपने हाथ में मुट्ठी में बंद कर लीजिए। बंद करने के बाद दो मिनट मात्र उसे रखिए अपने हाथ में और उसके बाद उसे अलग कर दीजिए हाथ में। फिर आप अपने हाथ में खुशबू लेंगे तो आपको लोबान की हल्की सी खुशबू आएगी। फिर आप पाँच मिनट हाथ मत धोइएगा, पाँच मिनट बाद आप जो भी अपने काम कर रहे हैं वो करिए। पाँच मिनट बाद दोबारा जब अपने हाथ की उस खुशबू को लेंगे, अगर आपके घर में से सारी बुरी शक्तियां जा चुकी हैं, घर पवित्र हो चुका है, तो वही हाथ में जहां आपने लोबान पकड़ा था उसी मुट्ठी से इतनी ज़्यादा मनमोहक खुशबू आपको आएगी, आपको ऐसा लगेगा जैसे किसी ने परफ्यूम या इत्र आपके हाथ पे छिड़क दिया हो। पर ऐसा है तो नहीं, आप तो कहीं गए भी नहीं, आपको पता है कोई नहीं आया आपके नज़रों के सामने, लेकिन ये लोबान का ही असर होगा कि वो घर में इतनी पवित्रता बढ़ा देगा कि जहाँ पे भी लोबान आपने रखा था वहाँ से बहुत तेज़ मनमोहक खुशबू आएगी, बिल्कुल इत्र के जैसे, परफ्यूम के जैसे खुशबू आएगी आपको। और आप देखिएगा जो लोबान ऑलरेडी आपके पास अलग से रखा है उसको सूंघिएगा, उसमें और ये खुशबू जब आपके हाथ से आएगी दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर होगा। मतलब ये खुशबू जो है वो पवित्रता की वजह से निर्मित होगी, ये लोबान की खुशबू नहीं रहेगी। तो आप इस प्रयोग को भी करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि लोबान जो है पवित्रता बढ़ाता है। इसके अलावा एक और प्रयोग मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि बहुत ही पुराना, पुराने ग्रामीण इलाकों में से किया जाता है। मैं आपको बता रहा हूँ जो कि मुझे बहुत पहले बताया गया था कि यदि आपके घर में कोई रूठ कर कहीं चला जाए, चाहे आपके भाई बहन हो या फिर आपके बच्चे बाहर रहते हों, घर के बाहर रहते हों, बाहर जॉब कर रहे हों और रह रहे हों, और वो किसी वजह से आपसे नाराज़ हो गए हैं और वो घर नहीं आते हैं, तो आप एक छोटा सा प्रयोग कीजिए कि कंडे को जलाकर उसके ऊपर आप लोबान को रखिए और जब उसमें से धुआं निकलने लगे तो ऐसे व्यक्ति के यदि कोई भी वस्तु आपके पास है, जैसे कपड़ा या कोई सामान है, तो उसे उस धुएं के ऊपर आप पकड़िए और धुआं दीजिए और ये कहिए कि हे प्रभु, नाम लीजिए उस व्यक्ति का जो नाराज़ है आपसे, उसका नाम लीजिए, बेटा हो बेटी हो या रिश्तेदार में जो भी हो, नाम लीजिए कि वो वापस घर आ जाए, उसे हमारी याद आ जाए, उसे हमारा ध्यान आ जाए, उसके मस्तिष्क में हमारा ध्यान आ जाए, वो वापस आ जाए, सारी बातों को भुलाकर वापस आ जाए। ये प्रयोग इतना शक्तिशाली है कि जो भी व्यक्ति आपसे नाराज़ है चाहे वो अपनी पत्नी हो नाराज़ होकर चली गई हो या पति हो जो आपका कहना नहीं मान के नाराज़ हो गए हों, वो उन पे इतना प्रबल आकर्षण होगा आपकी तरफ, पूरा उनको आपके सिवा कोई नज़र ही नहीं आएगा और जल्द से जल्द वो वापस आने का प्रयास करेंगे और वापस घर आ जाएंगे। ये भी एक लोबान का प्रयोग है, आप करके देखिएगा। तो अभी तक के लिए इतना ही। जय श्री कृष्ण।